दोस्तों, दूसरे देशों में ऐतिहासिक धरोहरों को संभाल करके रखा जाता है, पर अपने मुल्क में ऐतिहासिक धरो को, धरोहरों को जमींदोज किया जा रहा है, जिसकी तस्वीर इलाहाबाद से सामने आई, जहां शेरशाह सूरी के समय में बनी शाही मस्जिद को शहीद कर दिया गया। प्रशासन का बुलडोजर जो है शाही मस्जिद के ऊपर चला, जिसका video सोशल मीडिया पर viral हुआ और हर कोई एक ही सवाल पूछ रहा है कि आखिरकार देश में मस्जिदों को टारगेट क्यों किया जा रहा है। तमाम तरीके की तस्वीरें देश भर से सामने आ रही हैं, जहां पहले बाबरी मस्जिद को शहीद किया गया, तस्वीर सामने आई और अब जो है शाही मस्जिद इलाहाबाद को शहीद किया गया है। आदाब, नमस्कार, अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, Pal Pal News के न्यूज रूम से मैं हूं आपके साथ नदीम अकरम। दोस्तों, सोशल मीडिया पर बड़ी तेजी से इलाहाबाद की शाही मस्जिद को शहीद करने का video सामने आया है। पहले इस video पर नजर डाल लीजिए। तो दोस्तों, आपने देखा ये video के किस तरीके से प्रशासन का बुलडोजर जो है वो मस्जिद के ऊपर चला है और मस्जिद पर बुलडोजर चलने के बाद जो है तमाम लोगों के रिएक्शन सामने आए हैं। क्या पूरा मामला था, एक बार इस पूरी रिपोर्ट पर नजर डालते हैं। आपको बता दें कि हंडिया तहसील के अंतर्गत आने वाले सैदाबाद बाजार में सार्वजनिक लोक निर्माण विभाग की जमीन पर शेरशाह सूरी के समय में बनी शाही मस्जिद को कड़ी प्रशासनिक सुरक्षा बल और लोक निर्माण विभाग के अधिकारियों की मौजूदगी में शहीद कर दिया गया है। इस दौरान स्थानीय लोगों की आंखों में आंसू देखने को मिले। लोक निर्माण विभाग द्वारा प्रयागराज से हल्दिया जीटी रोड का चौड़ीकरण किया जा रहा है, जिसको लेकर शाही मस्जिद को पहले ही ये नोटिस दिया गया था, लेकिन शाही मस्जिद को बचाने के लिए स्थानीय लोगों ने उच्च न्यायालय में गुहार लगाई थी।
जहां उच्च न्यायालय से निराशा हाथ लगने के बाद सिविल न्यायालय की शरण ली है, जहां सुनवाई चल रही है, पर सुनवाई से पहले ही मस्जिद को शहीद कर दिया गया। 16 जनवरी को मिली है बहस की अगली डेट। मस्जिद के इमाम मोहम्मद बाबुल हुसैन ने बताया कि हम लोग हाई कोर्ट गए थे, लेकिन हाई कोर्ट ने कहा कि मामला सिविल कोर्ट का है, जिसके बाद हम लोग सिविल कोर्ट गए, जहां सिविल कोर्ट द्वारा हम लोगों के स्टे को खारिज कर दिया गया, जिसके बाद हम लोग लोअर कोर्ट में गए, जहां हम लोगों की सुनवाई चल रही है। इमाम ने साफ तौर पर बताया कि 9 जनवरी को जब मस्जिद को गिराया गया, उस दिन भी लोअर कोर्ट में मस्जिद को लेकर सुनवाई चल रही थी। मस्जिद के ध्वस्तीकरण के दौरान हम लोगों ने अधिकारियों से बताया था कि मामला कोर्ट में चल रहा है, पर प्रशासन ने पूरी तरीके से अपनी तानाशाही दिखाई। अभी कोई आदेश नहीं आया है, इसके बावजूद भी मस्जिद को गिरा दिया गया। मस्जिद गिरा दी गई तो हम लोगों ने भी 10 तारीख को कोर्ट में हलफनामा दिया। इसके बाद आज और हम लोगों के वकीलों ने बताया कि हम लोगों को बहस के लिए अगली डेट 16 जनवरी को मिली है। लोगों ने साफ तौर पर बताया कि शेरशाह सूरी के समय में उनके द्वारा सड़क निर्माण के बाद सड़क किनारे राहगीरों की सेवा के लिए मस्जिदें व सराय बनाई जाती थी, जिसे लंबा सफर तय करने वाले राहगीर यहां रुककर आराम फरमा सकें और नमाज पढ़ सकें। मस्जिद गिराने का video सोशल मीडिया पर बड़ी तेजी से viral हुआ। बता दें कि प्रयागराज के हंडिया तहसील में ग्रांट ट्रंक रोड यानी कि जीटी रोड के चौड़ीकरण का काम किया जा रहा है। इस रोड पर सैदाबाद बाजार में लोक निर्माण विभाग की जमीन पर शाही मस्जिद को गिरा दिया गया। इसे शेरशाह सूरी द्वारा बनवाया गया था, जिसकी तस्वीरें लोगों के सामने आई और हर कोई यही सवाल कर रहा था कि जब मामला कोर्ट में था तो आपने किसके परमिशन से और क्यों ये तानाशाही भरा रवैया अपनाया। इस मस्जिद को कड़ी प्रशासनिक सुरक्षा बल और लोक निर्माण विभाग ने अधिकारियों की मौजूदगी में कोर्ट में चलते हुए 9 जनवरी 2023 को ध्वस्त कर दिया। शाही मस्जिद को गिराने से पहले अधिकारियों ने मस्जिद प्रशासन को नोटिस जारी कर दिया था। हालांकि मस्जिद को बचाने के लिए स्थानीय लोगों ने आखिरकार हाईकोर्ट में शरण ली थी। इसको लेकर हंडिया के एसडीएम रमेश चंद्र मौर्य ने साफ तौर पर कहा कि लोक निर्माण विभाग की भूमि पर मस्जिद स्थापित थी, हाईकोर्ट और दीवानी कोर्ट से इन्हें कोई रिलीफ नहीं मिली। मस्जिद की इंतजामिया कमेटी से हमने दो तीन राउंड वार्ता की है। इसके अनुसार इंतजामिया कमेटी के लोगों द्वारा स्वयं मस्जिद को हटाने का काम किया जा रहा है, जिसकी तस्वीरों पर बताने की और पर्दा डालने की कोशिश प्रशासन द्वारा की गई। पर आपने मस्जिद के इमाम के बयान को सुना, जिन्होंने साफ तौर पर कहा कि जब अधिकारी हमारी मस्जिद को शहीद करने के लिए वहां पहुंचे बुलडोजर के साथ, तो हमने कहा कि अभी हमारा मामला कोर्ट में चल रहा है, पर किसी ने एक नहीं सुनी। ऐतिहासिक धरोहर मस्जिद को शहीद करने का काम प्रशासन द्वारा किया गया। और जब सोशल मीडिया पर तमाम लोग प्रशासन की इस हरकत पर सवाल करने लगे तो प्रशासन की तरफ से बयान भी जारी किया गया, जहां प्रयागराज पुलिस कमिश्नर का बयान लोगों के सामने आया, जहां पुलिस विभाग की तरफ से कहा गया है कि लोक निर्माण विभाग द्वारा प्रयागराज हंडिया मार्ग का चौड़ीकरण कार्य किया जा रहा है। थाना क्षेत्र हंडिया के कस्बा सैदाबाद में निर्मित शाही मस्जिद सड़क किनारे चौड़ीकरण के मार्ग की स्थिति थी। मस्जिद कमेटी के सदस्यों द्वारा लोक निर्माण विभाग के अधिकारियों के साथ हुई वार्ता के पश्चात बनी आम सहमति से दिनांक 9/1/2023 को मस्जिद को हटाया गया। अब पुलिस प्रशासन ये कह रहा है कि स्थानीय लोगों की मदद के साथ ही हमने इस कदम को उठाया। जब इमाम खुद कह रहे हैं कि मस्जिद के लिए हम लोग कोर्ट गए और कोर्ट जाने के बाद हमारे मामले को नजरअंदाज किया गया, फिर हम दूसरे कोर्ट गए, वहां पर हमारे मामले की सुनवाई जो है, हमारी अर्जी जो है वो एक्सेप्ट की गई। और जिस दिन मस्जिद शहीद करने के लिए प्रशासन पूरे दल बल के साथ पहुंचा, उस वक्त हमारी सुनवाई जो है वो कोर्ट में चल रही थी, पर प्रशासन ने हमारी एक नहीं मानी, मस्जिद को शहीद कर दिया, जिसकी तस्वीरें लोगों के सामने आई। और मीडिया में बताया जा रहा है कि अवैध कब्जा, सरकार की जमीन पर कब्जा करके यह मस्जिद बनाई हुई थी। इतने सालों से, इतने बरसों से प्रशासन क्यों सोया हुआ था और देश भर में ही क्यों मस्जिदों को टारगेट करने वाली तस्वीरें सामने आ रही हैं? क्योंकि इससे पहले पंजाब में भी ऐसी ही तस्वीर बनाने की कोशिश की गई, प्रशासन द्वारा जालसाजी से कागज बनाए जाते और मस्जिद को लेकर के कोर्ट गए, पर वहां शाही इमाम खड़े हो गए खासतौर पर कि अगर मस्जिद को गिराया, गिराने से पहले हमें गिराना होगा। पर बड़े ही अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है कि इतनी मुस्लिम तंजीमें बनी हुई, कोई एक वहां उस वक्त नहीं पहुंची।
और ना ही कोई ऐसे सामने आए जो शाही इमाम की तरह डंके की चोट पर यह ऐलान कर सकते थे कि अगर मस्जिद को गिराया गया तो पहले हमें गिराना होगा। तमाम लोगों की तस्वीरें जो हैं वो सामने आई, तो वहीं एक अनस लिखते हैं कि बात मंदिर मस्जिद की नहीं है, बात है देश की ऐतिहासिक धरोहर की। हर देश में इन्हें सहज के रखा जाता है, पर अफसोस हमारे देश में धरोहरों में धर्म ढूंढकर उसे शहीद किया जा रहा है। मैं ऐसी ही खबरों से आपको रूबरू कराता रहूंगा। दीजिए इजाजत।